हेलो फ्रेंज मेरा नाम है पंपा त्रियानकुष लर्निंग चैनल में आज सबका स्वागत है यूटूब में मैं नहीं आई हूँ इसलिए अगर आपको मेरा ये पसंद आथा है वीडियो तो प्लीज सब्स्राइब कीजिएगा और लाइक शेयर कीजिएगा आज जो मैं कंसेप लेकर आई हूँ वह है क्रिटिकल थिंकिंग बच्चों का कैसे हम माइंड शार्प कर सकते हैं कुछ कोशन्स में लेकर रहे हैं चलो देखते हैं यह critical thinking के कुछ questions लिखे रहा ही हो जो बच्चे बरे मज़े से करेंगे तो यहां पर सिर्फ हमको बच्चे को बताना है कि कौन सा greater है कौन सा less है और कौन सा equal कहां पर आएगा तो चलो जल्दी से देख लेते हैं हम first problem जो मैंने दिया है वह है one month next दिया है मैंने फोर विग अब इन से कौन सा बढ़ा है four weeks यानी twenty eight days one month यानी thirty thirty one days तो कौन सा greater है one month क्योंकि यहां पर thirty thirty one day से नहीं ढीन ट्वेस तो हम कौन से सहुन के ट्रफ ग्रेट वाली हाइट हमारा इसमें देखना है हाट का है रख ये किसका हाइट बड़ा होता है जिराफ हम कहां पर ग्रेटर सहीन देंगे जीराफ की तरफ थर्ड दे, weight of rat, weight of cat अब कौनसा weight, rat का weight और cat का weight में किसका weight ज़्यादा होते हैं? cat का फोर्ट दे, 21 hours and one day वन दे यानि 24 hours होते हैं और यहां लिखा हुआ है 21 hours तो 21 hours और वन दे में कौनसा ग्रेटर होगा? 24 hours वन दे, जिसमें 24 hours होते हैं एक दिन में 24 hours होते हैं 24 घंटे होते हैं तो यह ग्रेटर हैगा फिफ्ट प्रॉब्लम देखते हैं 10 rain drops वन कप ओफ वाटर कौनसा ज़्यादा होगा? 10 rain drops means कितने? 10 बून दे और वन कप ओफ वाटर तो कौनसा ज़्यादा होगा? 1 cup of water शेक्स्त में देखते हैं 1 hand span 1 qubit hand span means हमारे हातों की जो हतेली होते हैं सिर्फ उतना पूशन और 1 qubit means हमारे elbow से हमारे हात का जो elbow होता है elbow भाग उस elbow से उस elbow से लेकर जो पूरा hand span तक होता है उसे बोलते हैं Qubit तो कौनसा बढ़ा हुआ? Qubit और hand span चोटा हुआ तो hand span की तरफ less और Qubit की तरफ greater अब देखते हैं 14 days 2 weeks 14 days means 14 14 day 2 weeks means भी 14 days ही होता है तो फिर क्या होगा यहाँ पर equal कोई यह भी 14 days 2 weeks भी 14 days means equal sign 6 best 8 problem जो है 6 flowers 4 flowers तो कौन साल ग्रेटर है? obviously 6 6 greater है 4 smaller है 9th problem 9th problem में देखेंगे 12 balls 1 dozen 12 ball means 12 1 dozen means 12 जैसे हम बोलते हैं 1 dozen केला 1 dozen बनाना 1 dozen apple means 12 तो that means यह दोनों भी क्या होंगे? equal अभी जैसे 10th problem में 2 tens 4 ones और next है 4 tens 2 ones अभी 2 tens means 2 tens 4 ones means 2 tens 4 ones means 24 और यह 4 tens 2 ones 24 तो कौन सा ग्रेटर हुआ? 4 tens वाला 4 tens वाला और यह smaller हुआ ऐसे बहुत सारे problems हैं जो आप बच्चों को घर पर भी दे सकते हैं मैं यह कुछ 10 problems से लेकर आए थी बहुत interesting लेकर बच्चे करेंगे अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आता है तो subscribe और like जरूर कीजिएगा दूर वाज़ ऑट्रूर के अपट लेक्ड्रूर की अग्रणिंगा ऑटी वेडियों से लेक्रण। अलीश झाल ट्रूर आपको मेरा भी दिएखू से लेक्रण। अब रेक्रशव पसंदों